नमस्कार दोस्तों, IAS Prep पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए CURRENT AFFAIRS के अंतर्गत हम 4 से 6 दिसंबर 2017 के बीच की महत्वपूर्ण घटनाओं पर चर्चा कर लें, जो प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दिव्यांगजन सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस, जो 3 दिसंबर 2017 को मनाया जाता है, ये घोषणा की पुरस्कारों की। अपने संबोधन में राष्ट्रपति ने कहा कि सभी नागरिकों की पूरी क्षमता का भाव सुनिश्चित करने पर ही देश का भविष्य निर्भर करता है। इंपॉर्टेंट है ये लाइन, कहीं भी आप इसको यूज कर सकते हैं। 3 दिसंबर 2017 को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस के अवसर पर सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण की दिशा में व्यक्तियों, संस्थाओं, संगठनों, राज्यों, जिलों की उत्कृष्ट उपलब्धियों और कार्यों के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान करता है। ध्यान रखिएगा कि किसको दिया जाता है, तो इसमें संस्था, संगठन सारे हैं। और ये 3 दिसंबर 2017 को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये राष्ट्र स्तर पर नहीं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार 2013 में अधिसूचित किया गया और इसके अंतर्गत अब 14 व्यापक श्रेणियों के अंतर्गत व्यक्तियों और संस्थाओं के लिए 58 पुरस्कार, 58 पुरस्कार दिए जाते हैं। राष्ट्रीय कृषि शिक्षा दिवस 3 दिसंबर को ही ये देश के प्रथम कृषि मंत्री एवं भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सम्मान में उनके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। ये दोनों चीज़ें आप साथ में याद रख सकते हैं। और दो क्या तीन फैक्ट हो गए, इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जन्मदिन भी है। स्कूली बच्चों से लेकर नौजवानों को कृषि शिक्षा के प्रति आकर्षित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने राष्ट्रीय कृषि शिक्षा दिवस को मनाने की शुरुआत की है। ठीक है ना। पैलेस ऑन विंग सेवा इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है। राजस्थान के नागर विमानन निदेशक के अनुसार राज्य सरकार के पास ऐतिहासिक इमारतों, किलों और महलों को वायुमार्ग से जोड़ने के लिए यह सेवा शुरू करने की योजना है। राजस्थान सरकार ने प्रदेश के सभी जिलों को हवाई संपर्क के जरिए जोड़ने की योजना बनाई है। खैर, ये तो अभी बहुत कठिन लक्ष्य है, सारे जिलों को हवाई संपर्क से जोड़ना, यानी कि इतने हवाई अड्डे होने चाहिए, लेकिन योजना बनाई है तभी सफल होगी। उकसावा या विजिलेंट एस, अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच में यह अभी तक का सबसे बड़ा संयुक्त वायुसेना अभ्यास है, तो वायुसेना अभ्यास याद रखिएगा। और उत्तर कोरिया ने इसको उकसावा कहा है। और 5 दिवसीय ये विजिलेंट एस अभ्यास में एफ ट्वेंटी टू राफ्टर स्थित लड़ाकू विमानों सहित दो सौ तीन विमा-, दो सौ तीस विमान और हजारों की संख्या में सैनिक शामिल हुए। अभी हाल ही में आपको पता होगा कि उत्तर कोरिया पूरे अमेरिकी महाद्वीप में कहीं भी निशाना बना सकने वाला जो आईबीएम यानी अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण बार बार ये करता ही रहता है, तो इसने जब किया तो उसके 5 दिन बाद ही ये अभ्यास हो रहा है। अमेरिका को भी ये डरा दे रहा है और डर तो लगता ही है। देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कई बार पावर से आप नहीं डरते हैं, कई बार ये होता है ना कि किसी कि कितने ज़्यादा नीचे जाने, यानी कि इसके पास तो कोई वो है नहीं कि इसका कोई नुकसान होगा, ये तो अपने आप में समझ लीजिए समाप्त ही है। तो एक होता है, एक कहावत है कि सबसे ज़्यादा डर बदतमीज़ों से लगता है। अब इसके आगे मैं कुछ नहीं बोलना चाहता हूँ। अब इससे अमेरिका भी डर इसलिए रहा है कि अगर इसने कुछ, इसके पास तो खोने को कुछ है नहीं, अगर इसने कुछ कर दिया तो होगा क्या, ठीक है ना। तो इसी कारण से ऐसा हो रहा है। भारतीय नौसेना दिवस ये चार दिसंबर को मनाया जाता है, ये डेट भी इम्पॉर्टेंट है। और ये वर्ष 1971 के युद्ध में भारतीय नौसेना की पाकिस्तानी नौसेना पर जीत की याद में मनाया जाता है। ऑपरेशन ट्राइडेंट के तहत चार दिसंबर 1971 को भारतीय नौसेना ने कराची नौसेना अड्डे पर हमला बोल दिया था। ये ऑपरेशन भी आप याद रखिएगा, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। इस युद्ध में पहली बार जहाज पर मार करने वाली एंटीसी मिसाइल से हमला किया गया था। उस युद्ध में भारत के आईएनएस निर्घात, आईएनएस विराट, सॉरी विराट नहीं, आईएनएस निपट, आईएनएस वीर ने भारत की जीत में बड़ी भूमिका निभाई थी। विराट नहीं, निर्घात, निपट और वीर, ये ध्यान रखिएगा। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने नौसेना के कर्मियों को बधाई दी है। गेताक्यू वेसा, ये क्या है? तो ये बत्तीसवीं पुणे इंटरनेशनल जो मैराथन हुई उसमें पुरुष वर्ग में ये इथोपिया के हैं गेताक्यू वेसा ने दो घंटे पंद्रह मिनट पंद्रह सेकंड के समय में पहला स्थान प्राप्त किया है। तो इनका नाम थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है और उतना इम्पोर्टेंट नहीं है ये। और जेलालेम लेमनू दूसरा और देवके कासवा तीसरा स्थान प्राप्त किए हैं। महिला हाफ मैराथन में इथोपिया की तिसुसा वाजा वासाजिन है ना, और इन्होंने ये जो प्राप्त किया है ये एक घंटे तेईस मिनट चालीस सेकंड के समय के साथ पहले स्थान पर ये रही हैं। पृथ्वी शाह, तो ये बल्लेबाज हैं, बहुत होनहार बल्लेबाज हैं और इनको साल 2018 में होने वाले अंडर 19 विश्व कप के लिए चुनी गई 16 सदस्यीय भारतीय टीम का कप्तान चुना गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है। 16 देशों के बीच होने वाला यह टूर्नामेंट 13 जनवरी से 3 फरवरी 2018 तक न्यूजीलैंड में खेला जाएगा। ये दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पिछले साल की उपविजेता भारतीय टीम ने इस खिताब को 2000, 2008, 2012 में जीता था। पिछले साल ये उपविजेता रही थी। और इसके बाद में ये गत वर्ष बांग्लादेश में हुए विश्व कप के फाइनल में भारतीय टीम ने वेस्टइंडीज़ के हाथों हार हुई थी इसकी, और भारत के अलावा ऑस्ट्रेलिया ने भी इस खिताब को तीन बार अपने नाम किया है। तो ये तीन तीन बार का रिकॉर्ड भी ये भी पूछा जा सकता है। ये शशि कपूर जी का निधन हुआ, बड़ा दुखद था, और ये कपूर फैमिली से ताल्लुकात रखते हैं।
चार दिसंबर 2017 को इनका निधन हो गया। डेट उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। सत्तर और अस्सी के दशक में वो बेहतरीन अभिनेताओं की सूची में शुमार थे। सेवेंटी नाइन ईयर के थे और बीमार चल रहे थे। हिंदी फ़िल्म थिएटर जगत की शुरुआती स्टार पृथ्वीराज कपूर के घर 18 मार्च 1938 को इनका जन्म हुआ था। तो ये पृथ्वीराज कपूर के, इनके साथ दो भाई और तो ये तीन बेटे थे पृथ्वीराज कपूर के, उनमें से ये एक थे और इन्हीं में से एक हैं ये इनके करीना के पापा भी इसी में से। खैर जो भी हो, इतना कुछ। कपूर ने चार वर्ष की आयु से अपने पिता के द्वारा निर्मित, निर्देशित नाटकों में काम करना शुरू कर दिया था। तो इनके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन, खैर इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है, लेकिन एक जानकारी और होनी चाहिए कि इनकी जो पहली फ़िल्म है वो कौन सी है। तो ये जिम्मा मैं आपको सौंप रहा हूँ कि इनकी पहली फ़िल्म कौन सी थी, ये आप लोग कमेंट करेंगे। अगर कमेंट में नहीं मिलेगा तो मैं अगले दिन बताऊँगा। उस समय जब मैं नोट्स इसका बना रहा था तो मुझे लगा था इसको ऐड करूँ, फिर ये छूट गया, तो आप इसको बताइएगा। यूपी का शामली जिला एनसीआर में शामिल हुआ। तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में उत्तर प्रदेश के शामली जिले को शामिल कर लिया गया है और इस जिले को 4 दिसंबर 2017 को एनसीआर में शामिल किया गया। इसके साथ एनसीआर में शामिल जिलों की संख्या तेईस हो गई। तो इंपॉर्टेंट यही है कि अब कितने ज़िले हैं, तो 23 ज़िले हो गए हैं। एनसीआर में मैं आपको बता दूँ कि इसमें दिल्ली के अतिरिक्त 22 ज़िले, जिनमें हरियाणा के तेरह, उत्तर प्रदेश के सात और राजस्थान के दो ज़िले शामिल हैं। तो ये तीन स्टेट आपको याद रखना चाहिए, हरियाणा, यूपी और राजस्थान, ये तीन स्टेट के ज़िले हैं। एनसीआर में शामिल होने वाले शहरों को national capital region planning board की तरफ से क्षेत्र के विकास के लिए आकर्षक दरों पर फंड मुहैया कराया जाता है और इसकी सैंतीसवीं बैठक में शामिल शामली को करके ये फैसला किया गया, मतलब शामिल किया गया है। आगे जो खबर है उसको हम देख लेते हैं, वो है छठवां अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन हाट। इम्पोर्टेंट है ये, इसका आयोजन गुवाहाटी में किया गया है। स्थान इम्पोर्टेंट है, पाँच दिसंबर 2017 को और पाँच से सात दिसंबर तक ये चलेगा। ये छठा है, ये भी इम्पोर्टेंट है। एक्ट ईस्ट पॉलिसी पर ध्यान केंद्रित करने के साथ साथ आसियान तथा दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्थाओं के गृह विशाल पूर्व एशिया क्षेत्र के साथ संबंध सुदृढ़ करने तथा भारत में उभरते हुए पर्यटन बाजार पर ध्यान केंद्रित होगा। छठे अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन हाट के आयोजन का उद्देश्य क्षेत्र में पर्यटन की संभावना को घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजार के सामने प्रस्तुत करना है। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट का आयोजन पूर्वोत्तर राज्यों में बारी बारी से किया जाता है। तो इसके पहले कहाँ कहाँ हो चुका है ये देख लेते हैं। तो गुवाहाटी, तवांग, शिलांग, गंगटोक और इम्फाल में इसके पहले भी किया जा चुका है। तो गुवाहाटी में दोबारा हो रहा है। दीपिका कुमारी ये भारतीय तीरंदाज हैं और तीन दिसंबर 2017 को बैंकॉक में संपन्न indoor archery world cup stage two championship में इन्होंने कांस्य पदक जीता है। और प्ले ऑफ मुकाबले में विश्व की नंबर एक खिलाड़ी दीपिका ने रूस की सयाना सायरेम पिलोवा को सात तीन से हरा दिया। कोरिया की किम सूरिन ने सूट ऑफ मुकाबले में दीपिका को छः पाँच से हराकर स्वर्ण पदक जीत लिया। ठीक है, आरोग्य 2017 आयुष और तंदुरुस्ती पर पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आरोग्य। तो आपसे आरोग्य 2017 पूछा जाएगा तो यह आयुष और तंदुरुस्ती पर तंदुरुस्ती पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है। इसका वाणिज्य और उद्योग मंत्री सुरेश प्रभु और आयुष राज्य मंत्री श्रीपाद एसो नाइक ने नई दिल्ली में उद्घाटन किया है। विज्ञान भवन में चार से सात दिसंबर तक होगा आयोजन। और इसके अंतर्गत औषधि की परंपरागत प्रणाली की ताकत और वैज्ञानिक मूल्यांकन को प्रदर्शित करने के लिए संयुक्त रूप से इसका आयोजन किया गया है। और साठ देशों में करीब पंद्रह सौ प्रतिनिधि इसमें भाग ले रहे हैं, यानी कि साठ देशों के पंद्रह सौ लोग इसमें शामिल होने की संभावना है। एनसीआर में अरावली क्षेत्र का पुनर्निर्धारण किया जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के अनुरूप चिन्हित होने होंगे। वहीं अरावली क्षेत्र का, यानी कि वन क्षेत्र अब जो है ये एससी के आर्डर की तरफ और आर्डर के अनुसार और अरावली क्षेत्र का केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय के मानकों के अनुरूप पुनर्धारण होगा। यह निर्णय चार दिसंबर 2017 को विज्ञान भवन में संपन्न एनसीआर प्लानिंग बोर्ड की सैंतीसवीं बैठक में लिया गया। बैठक की अध्यक्षता जो कर रहे थे वो हरदीप सिंह पुरी कर रहे थे। ये केंद्रीय शहरी आवास राज्य मंत्री हैं, स्वतंत्र प्रभार। फ्लैग फोर फ्लैग फोर क्या है? तो ये संयुक्त अरब अमीरात की सशस्त्र सेनाओं, ब्रिटेन, अमेरिका और फ्रांस की सेनाओं के साथ अबू धाबी में संयुक्त अभ्यासों में भाग ले रही हैं। तो ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात, तो ये चार देश हो गए ना। तो फ्लैग फोर, फ्लैग फोर का मतलब यही है, चार देश। और ये अभ्यास जो शुरू हुआ है आपसी संबंध मजबूत करने और भागीदारी देशों, भागीदार देशों के साथ होना चाहिए, सैन्य सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से दो सप्ताह तक किया जा रहा है। आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। तो परीक्षण तो होते रहते हैं, लेकिन इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये ज़मीन से हवा में मार करने वाली है, ज़मीन से हवा, ये ध्यान रखना है आपको। और स्वदेशी तकनीक से निर्मित है। पाँच दिसंबर 2017 को I T R N Chandipur से इसका सफल परीक्षण किया गया। मिसाइल का राडार, टेलीमेट्री और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल प्रणाली के जरिए सभी स्तरों पर परीक्षण हुआ है। इस मिसाइल को सेना में ज़मीन से हवा में कम दूरी की मारक क्षमता वाली मिसाइल के तौर पर शामिल किया गया। तो एक कम दूरी की मारक क्षमता वाली है, ये ध्यान रखिएगा। यह पहली ज़मीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है जिसमें रेडियो तरंगों के आधार पर अपने लक्ष्य को भेदने के लिए स्वदेशी तकनीकी प्रणाली का प्रयोग किया गया है। तो ये पहली ज़मीन से हवा में मार करने वाली ऐसी मिसाइल है जिसमें रेडियो तरंगों के आधार पर ये अपने लक्ष्य को भेदने के लिए स्वदेशी तकनीक प्रणाली का प्रयोग किया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इस सफल प्रणाली के अंतर बाद भारत ने किसी भी तरह की ज़मीन से हवा में मार करने में सक्षम मिसाइल बनाने की क्षमता हासिल कर ली है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है।
एशियन हार्मोनाइजेशन वर्किंग पार्टी के बाईसवें सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में हुआ है। तो का बाईसवां सम्मेलन जो हुआ, तो इसमें अनुप्रिया पटेल जो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण राज्य मंत्री हैं, नई दिल्ली में एशियन हार्मोनाइजेशन वर्किंग पार्टी के बाईसवें सम्मेलन का उद्घाटन उन्होंने किया। पाँच दिवसीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के सहयोग से हो रहा है। राष्ट्रीय औषध नियामक प्राधिकरण भी इसमें सम्मिलित है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? एशिया और उसके बाहर के क्षेत्रों में चिकित्सीय उपकरणों के विनियमन के अभिसरण और एकरूपता के लिए दृष्टिकोण विकसित करने हेतु सुझाव देना और नियामकों का नियामकों एवं इस उद्योग के बीच ज्ञान एवं विशेषज्ञता के आदान प्रदान में सुविधा प्रदान करना है। तीसरी डीआरसी और नीति आयोग वार्ता आयोजित हुई है। तो डीआरसी क्या है? ये चीन का विकास अनुधान अनुसंधान परिषद है, डेवलपमेंट रिसर्च काउंसिल, और भारत की नीति आयोग के मध्य वार्षिक संवाद का ये तीसरा संस्करण है। और डीआरसी नीति आयोग वार्षिक वार्ता बीजिंग में आयोजित हो रही है। स्थान भी आपको ध्यान में रखना है कि ये बीजिंग में हो रही है। और इस बैठक की सह अध्यक्षता नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार और डीआरसी के अध्यक्ष ली वेई ने किया। इसमें दोनों देशों ने टिकाऊ विकास को प्राप्त करने और चुनौतियों का सामना करने को लेकर चर्चा की है। और इसके साथ ही इलेक्ट्रिक मोबिलिटी, स्वच्छ ऊर्जा, उच्च शिक्षा, विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी सेज, स्पेशल इकोनॉमिक जोन जिसे कहते हैं, को लेकर अपने अनुभवों और सर्वोत्तम प्रथाओं को एक दूसरे से साझा किया है। दोनों पक्ष इस बात पर सहमत हुए कि वर्ष 2018 में भारत में अगली डीआरसी नीति आयोग की वार्षिक वार्ता आयोजित की जाएगी, तो 2018 में ये भारत में आयोजित होगी। उम्मीद है दिल्ली में ही होगी। वर्ष 2018 के विंटर ओलंपिक में रूस के खेलने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। प्रश्न पूछा जा सकता है। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने डोपिंग मामले में अगले साल दक्षिण कोरिया के प्योंगचांग, तो दक्षिण कोरिया के प्योंगचांग में ये होने वाला है विंटर ओलंपिक, जिसमें रूस को प्रतिबंधित कर दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने डोपिंग मामले में किया है। रूस के वे दो एथलीट इसमें हिस्सा ले सकते हैं जो ये साबित कर दें कि वे डोपिंग में शामिल नहीं हैं। वो एथलीट, दो नहीं, वो एथलीट, लेकिन ऐसे खिलाड़ी रूस का झंडा इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। केवल खिलाड़ी शामिल होंगे, झंडा नहीं होगा। भारत ने पहली दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप जीत ली है। बड़ी बात है। भारत ने पहली दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय बैडमिंटनशिप जो जीती है ये गुवाहाटी में हुई है फाइनल, और नेपाल को तीन जीरो से हराया है। पुरुषों के सिंगल्स फाइनल में आर्यमान टंडन ने दीपेश धामी को हराया। ठीक है ना, तो आर्यमान टंडन नाम याद रखना है कि ये बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। और महिलाओं के सिंगल्स फाइनल में अस्मिता चलिहा ने रशीला महार्जन को मात दी, तो अस्मिता चलिहा भी ध्यान रखना है। पुरुषों के डबल्स में अरिंताब दास कृष्णा प्रसाद की जोड़ी ने दीपेश धामी और नवीन श्रेष्ठ की जोड़ी को हरा दिया है। तो ये सब नाम याद रखिए कि किस खेल से संबंधित है। ऑपरेशन सिनर्जी की हम बात कर लें तो बड़ा तूफान मचाया इसने 29 नवंबर से और 6 दिसंबर के बीच में ये ओखी बहुत ज़्यादा तूफान मचाने वाला रहा, समुद्री तूफान। और अरब सागर के दक्षिण पश्चिमी राज्यों और लक्षद्वीप के इलाकों में नौसेना का बचाव और राहत अभियान जारी किया गया और प्रभावित द्वीपों पर मदद पहुंचाने के लिए नौसेना के आठ युद्धपोत तैनात किए गए। इन युद्धपोतों के अलावा निगरानी विमान पी एट आई, नेवी और कोस्ट गार्ड के विमानों को भी अभियान में लगाया गया। तो ऑपरेशन सिनर्जी जो है ये इसी राहत और बचाव अभियान है, इसी का नाम है। ऑपरेशन सिनर्जी के शुभारंभ के बाद के कुल सात सौ तिरानवे मछुआरों को बचाया गया है। एक सौ इकतीस इसमें केरलवासी हैं शामिल थे, जिसमें महाराष्ट्र के देवगढ़ और रत्नागिरी बंदरगाहों की सुरक्षा के लिए लाया गया। यहाँ पर मैं आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि जो ये तूफान है इसका ओखी नाम जो है ये बांग्लादेश ने दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। और ओखी का मतलब होता है आई, आँखी जैसे होता है ना आँख, तो ओखी आई इसका नाम होता है। नाम ऐसे ही क्रमवार देश दिया करते हैं। और ये इसका अगर नापने की बात करें तो सिफरशन स्केल जो होता है उस पर इसको नापते हैं। बहुत ज़्यादा तबाही ये फैलाते हैं ये लोग। ये लोग क्या, ये कोई लोग नहीं है, ये तूफान, और इस पे हम लोग नियंत्रण भी नहीं कर सकते हैं। बस बचाव कार्य, राहत कार्य अच्छे से कर सकें, वही सबसे महत्वपूर्ण होता है। ठीक है, आगे बात करते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार ने नदियों को जोड़ने की प्रक्रिया प्रारंभ की। तो छत्तीसगढ़ सरकार ने जल संसाधन, हाँ यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, कभी-कभी एक प्रश्न पूछा जाता है कि ओखी किन किन देशों को प्रभावित करने वाला तूफान था। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि इंडिया में तो ये आया ही, इंडिया के साथ में श्रीलंका, श्रीलंका भी आप ध्यान रखिएगा, और श्रीलंका के अलावा और मालदीव में भी ये आया है। और इंडिया के जो प्रभावित राज्य थे तमिलनाडु है, केरल है, महाराष्ट्र और गुजरात भी इससे प्रभावित हुए। प्रभाव तो पूरे देश पे कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा पड़ा, लेकिन ये लोग ज़्यादा प्रभावित हुए, ये राज्य ज़्यादा प्रभावित हुए, यहाँ रहने वाले लोग। छत्तीसगढ़ सरकार ने नदियों को जोड़ने की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी है और नदियों को आपस में जोड़ने की जो तैयारी इसने है शुरू कर दी है। इंटरलिंकिंग परियोजना बनाई है, सर्वेक्षण करवाया जा रहा है। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, ये महानदी तांदुला, पैरी और महानदी, रेहर, अटेम, अहिरन, खारंग और हसदेव केवई इंटरलिंकिंग परियोजना इसमें शामिल है। और इस नदियों, इन नदियों पर निर्मित सिंचाई बांधों से जब शत प्रतिशत जल भराव हो जाएगा तो उसके बाद वहाँ के अतिरिक्त पानी समुचित उपयोग के लिए यह परियोजना तैयार की गई। अतिरिक्त पानी का समुचित उपयोग इससे किया जाएगा। वर्ष 2017-18 के लिए आरबीआई ने पांचवी द्विमासिक मौद्रिक नीति की समीक्षा की घोषणा की। अब दो मासिक हो गई है मौद्रिक नीति, दो मंथ पे ये जारी की जाती है। और भारतीय रिजर्व बैंक इसको अब जो जारी कर रहा है, ये मतलब कहने का मतलब साल भर में छः बार, ये मैं बताना चाह रहा हूँ आपको, ये ध्यान रखिएगा। ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया इसने, और केंद्रीय बैंक ने रेपो रेट को छः फीसदी पर बरकरार रखा है। अब रेपो रेट क्या होती है? रेपो रेट की हम बात करें तो ये ऐसी रेट होती है जिस पर रिजर्व बैंक बैंकों को कर्ज देता है। ये रिजर्व बैंक है अगर, और ये बैंक है, और बैंक जाते हैं रिजर्व बैंक से कर्ज लेने, तो ये कुछ ब्याज लेता है ना, तो ये छः प्रतिशत है, ये आप समझ लीजिए, ठीक है। तो रेपो रेट नवंबर 2010 के बाद अभी तक ये सबसे कम है, देखा जाए तो छः, नहीं तो ये ज़्यादा ही था, 6.5 ऐसे इसमें मतलब बेसिक पॉइंट्स की वृद्धि की जाती है, है ना, 25 की वृद्धि की जाएगी, यानी कि 6.25 हो जाएगा ऐसे। तो ये रेपो रेट होता है। और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? बैंक जब अपना पैसा इसके पास रखते हैं, है ना, अभी तो ये लेने जा रहे हैं बैंक, यानी कि ये देगा पैसा, आरबीआई देगा बैंकों को, और जब बैंक इसके पास डिपॉजिट कर देते हैं तो कुछ ब्याज देता है कौन? आरबीआई। तो जब आरबीआई ब्याज देगा तो वो रिवर्स रेपो रेट होता है, ठीक है ना। खैर यहाँ पर रेपो रेट की बात हो रही है। 2017 में रिजर्व बैंक ने सिर्फ अगस्त में पच्चीस जीरो दशमलव दो पाँच फीसदी की कटौती की थी, यानी 25 बेसिक पॉइंट इसको कहेंगे। अक्टूबर की पॉलिसी में भी दरें यथावत रखी थी। रिजर्व बैंक को लगता है कि आगे जाकर महंगाई बढ़ेगी, इसलिए इस दरों की जो इन्होंने इस अस्थायी रखा है उसका कारण यही है, इन दरों में कोई परिवर्तन नहीं किया है। अब महंगाई कैसे बढ़ेगी थोड़ा सा यहाँ पर चर्चा कर लें। बैंक गया आरबीआई के पास कर्ज लेने, ठीक है ना, तो अगर ये कर्ज मिल रहा है बैंक को कम ब्याज दर पे, तो बैंक ज़्यादा पैसा लेके आएंगे, और जब बैंक ज़्यादा पैसा लेके आएंगे तो लोगों के पास ज़्यादा पैसा पहुंचेगा, क्योंकि लोग भी बैंक से पैसा ले लेंगे, और जब लोगों के पास ज़्यादा पैसा होगा तो महंगाई क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और अगर इसको वहीं पे कंट्रोल कर लिया जाए, कहने का मतलब अगर आरबीआई बैंक को ही पैसा नहीं देगा, यानी कि ब्याज दर बढ़ा देगा, तो बैंक कम पैसा लेंगे। मान लीजिए कि आरबीआई ने ब्याज दर ये छः परसेंट से बढ़ा के सात परसेंट कर दिया, तो जो अब बैंक है, ये बैंक, ये आरबीआई है, बैंक के पास अब जो पैसा लेने की क्षमता है वो कम हो जाएगी, क्योंकि इसका ब्याज दर बढ़ गया है। तो जब बैंक के पास कम होगा तो जो लोग हैं, पीपल्स हैं, उनके पास कम हो जाएगा। अब जो लोगों के पास पैसा ही नहीं होगा तो चीज़ें कैसे खरीदेंगे, सस्ता हो जाएगा सब सामान। बस इतना ही सा कंसेप्ट है। इकोनॉमी में जब हम चर्चा करेंगे तो समझ लीजिएगा। उल्लेखनीय है कि रिजर्व बैंक ने ब्याज दरें तय करने का सबसे प्रमुख आधार महंगाई, यानी महंगाई को ही इन्फ्लेशन कहते हैं। अगर महंगाई कम है तो रिजर्व बैंक ब्याज दरें घटाता है, अगर महंगाई ये कम है तो ये ब्याज दरें घटा देगा, यानी कि पैसा और बढ़े, जिससे कि लोगों की खरीदने की क्षमता बढ़े और थोड़ी सी महंगाई महंगाई भी ज़रूरी होती है, थोड़ी सी इन्फ्लेशन ज़रूरी होता है। और अगर महंगाई ज़्यादा होगा तो ब्याज दर में कटौती नहीं करेगा, ये इसको बढ़ा देगा। बस इतना सा कंसेप्ट है। तो ये हमने तीन दिन का देख लिया। पीडीएफ आपको उसी लिंक पे मिल जाएगा, इसको देख लीजिए। नोट करना हो तो अपने हिसाब से नोट्स बना लीजिए, नहीं तो पीडीएफ लेके पढ़ लीजिएगा। Thank you thank you very much. अच्छा लगेगा तो शेयर कीजिएगा। कोई गलती या कोई क्वारी होगी तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। थोड़ा सा मैसेज वैसेज करिए, कुछ पूछिए, कुछ अच्छा करिए, जिससे कि मुझे भी लगे कि मैं जो काम कर रहा हूँ आपको फ़ायदा मिल रहा है।